कि अलो दोस्तों कैसे हो आप सभी उमीद करता हूं आप सभी बढ़िया होंगे आज के इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं कि आपके लेप्टोप या डेक्स्टोप के अंदर आप जब रेम चेंज कराते हों कि हम लोग थोड़ी इसी लेप्टोप की या डेक्स्टो आने से कम्प्यूटर की स्पीड बढ़ती हैं लेकिन उससे पहले आप चेक जरूर कर ले कि आपका लेप्टोप या डेक्स्टोप का मदरबोर्ड का जो फ्लोट है जहां पर रेम डलती है उसकी केपासिटी कितनी है रेम को सपोर्ट करने की कि उसकी चार्ज भी तक सपोर् चेक जरूर कर लें तो आप कैसे चेक करोगे आज के इस वीडियो में आप लोगों को ये बताने वाला हूँ तब जब भी मार्केट के अंदर लेप्टोप में या डेक्स्टोप के अंदर जब भी आप रेम चेंज कराने जाओ या थोड़ी बढ़ाने जाओ उससे पहले आ अगrage आपके लेप्टोप में देक्सटोप के अंदर लास्ट तक आप कितनी जब एम हो ड़ा सकते हो अगर आपके लैपटोप तोप में द्र 4 डडले मत इन दर यदि और या आठ जब डला लेते हो हलांकि वह लेपटव कांड के नहीं है कांड की पैस्टल सपोर्ट ही उत मदर बोर्ड के अंदर कितनी रेम सपोर्टेड होगी अलो दोस्तों मैं सतिपाल सर्मा टेकनिकल दोस्ति लिया के चनल में आपका फिर से स्वावित करता हूँ तो बिना टाइम वेस्ट के वे वीडियो सुरू करते हैं चलते हैं computer screen पर मैं आपको कुछ command बताऊँगा वो command आपको computer को देना है cmd के अंदर और बहुत ही easy तरीके से आप पता लगा सकते हो कि आपके laptop या desktop के अंदर जो motherboard है उसकी रेम की capacity कितनी है तो चलिए चलते है computer screen पर यॉसके लिए आपको क्या करना है simply सबसे पहले क्या करना है यहाँ अनौद यहाँ पर रन और ऑपन करना है और जैसे आप रन फाइल if आपन करना चाहो तो आप सीधा विंडो प्लस आर दबाया है यहाँ पे आप रन वह डारेक्ट् simpl करके भी बट मैंने फाइल फाइल क्मांड मोड़ ऊपन हो गया और मैंने यहाँ पे cmd न लिखा है मैं आपको जूम करके दिखा देता हूं आपको तो इस टाइप चे आपको cmd यह वो टाइप करना है एजली है चलिए तो अब हम लोग यहां पर इसको okay कर देती भी तो हमारे सामने क्या आजाता है कमांड मोड वो ओपन हो जाता है और यहां यहां पर हमें एक command देनी है वह वहां आपको यहां पर बताता हूं तो दोस्तों Symphony आपको यहarkan ड county Tap करना है cmd के अंदर टाइप करें एजटेस में आपको यह वीडियो की डिस्क्रिप्शन के अंदर भी दिर्दुगा तो वहां से आप कोपी करके भी डारेक्ट से वह लिख सकते हो पर ध्यान रही मेंनिंग की गलती है वह बिल्कुल भी नहीं करें तो ऐसे सिम्पली आप बहुती इजी तरीके से वह कर सकते हो अब आपको क्या करना है सिम्पली इंटर है वह प्रेस करना है तो हम लोगों ने लिख दी कि मेमोरी जो फिजिकल अगेट है वह मेक्सिमम उसकी केपासिटी कितनी है उसको हम लोगों ने cmd में कमांड देके इंटर प्रेस है तब हमारे सामने हमारी जो केपासिटी है मेरे मैं भी जो जो लेपटोप कर रहा हूं उसकी जो केपासिटी है वह आपकों के सामने आ चुकी है तो 83,8608 KB में आई है तो मैं इस KB को GB में कनवर्ट करूंगा तो कैसे करेंगे वैसे मैंने Google Chrome ब्राउजर से पहले से ही किय हुआ है तो मैंने केपी को GB में convert किया है तो आपके सामने मैं यह हापे की यह और का कर आपTH कर आई है और यहां मैं मीरे सामने मैं कि तक मैं 8GB दाल सकता हूँ आधर मैं इसमें 10GB 16GB darla यह कुछी काम क्यी नहीं है आलाकि मेरे लिकैंग चीट्टोप में और मैं lu arswalू काम है वो मेरा 8GB करेगी क्योंकि Motherboard के अंदर सपोर्टेड ही लास्ट 8GB ही है तो मैं आपको एक सला दूँगा कि यदि आप अपने laptop में या desktop के अंदर रेम चेंज करा रहे हो तो सबसे पहले आपके laptop की या desktop की capacity है वो जरूर चेक कर लें कि Motherboard के अंदर आपकी laptop है या desktop है जो भी आप यूज कर रहे हो उसकी capacity कितनी है कितनी वो cover कर पाता है उतनी ही देम डलवाए अदर्वाइस आप कितनी भी डलवा लो वो stage है तो दोस्तों उमीद करता हूँ आप लोगों समझ में आ गया होगा तो आज के लिए इतना ही आप मिलते है नेक्स्ट वीडियो में और बने रहे हैं दोस्तों टेक्निकल दोस्त इंडिया के साथ और ऐसे टेक्निकल से रिलेटेड जानकारियां पाते रहे हैं वो भी बि दोस्तों उमीद करता हूँ वीडियो आपके लिए हिल्फुल है आपको नौलेज मिल रहा है तो दोस्तों एक लाइक तो बनता है और आँ दोस्तों यदि आप मेरे चैनल पर पहली बार रहे हो तो चैनल को सस्क्राइब करना नहीं बुलें क्योंकि इस चैनल पर मिलने वाल है नहीं अ